नमस्काल वित्रों मैं हूँ आश्वरविशंकर और हमारे चैनले में आपका स्वाबत है अक्सर कुंडली में यदि विप्रीत ग्रहों की दशा या अंतर दशा आ जाए तो जातक अक्सर घबरा जाते हैं और फिर वो जोतिशाचारें के पास जाते हैं पंडेतों के पास तकरीवन नबे वर्षम जाता कैसा चाते है कि कोई शॉटकट बता दो और जिसमें हमें इतना ज्यादा कुछ करना पड़े अपने उपर कुछ वर्कॉट ना करें हम अपने उपर और निदान हो जाए देखिए एक चीज तो ध्यान रखना है विप्रीत ग्रहों की दशा ज अपनी जागरुकता मतलब अपने खाने के बारे में अपने पहनने के बारे में अपने लाइफस्टाइल के बारे में कितने बज़े में उठता हूं कितने बज़े सोता हूं और क्या मैं खाता हूं कैसे मैं सुबह साहर करने जाता हूं नहीं जाता हूं क्या मेरा वर्कॉट है कितनी मेरी इंटेक है डाइट की कितना मैं पानी पी रहा हूं और क्या मैं किसी का अकारण ही दिल तो नहीं दुखा रहा क्योंकि एक चीज़ जहां रखिए जब शनी की खास कर दशा अंतरदशा घ्या या साड़े साथी आती है तो शनी क्या है बेसिकली न्याय धीश का उ तो शनी को न्याय दीश मान दे है तो इस पीरिट के दुरान उस जातक की जीवन में बहुत चेंजेज आते हैं और उसके कर्मों का न्याय होता है यानि कि वो जस्टिफाइए करते हैं उसके कर्म तुमने पहले ये तो अब ये रिसल्ट आने वाला है तो उनी को जो हमारे तो कभी किसी का कारण एक दिल ना दुखाएं, दूसरा, हमेशा अपना जीवन चैली एकको जागरूप रखें, अपने खानपान के बारे में, उठने बैठने के बारे में, और लाइस्ट्राइल इस तरीके से बनाएं कि हमें इश्वर की प्राप्ती में थोड़ा वर समय जर चाहिए, तो मैं कुछ आपको प्राइब बताने जा रहा हूं, शनी का लेखिए, एक आक्षरी बीज मंत्र, एक आक्षरी बीज मंत्र आता है, ओम शम शनिश्चाय नमा, बीज मंत्रों से ग्रहों को आप बहुत जल्दी उनके कुप्रभाव से बच सकते हैं, उन से निजा प्राया मार्कन सम भूतम तम नमामी शनिश्चरम तो इस मंत्र का भी यदि आप प्रयोग करते हैं, आप निमत रूप से तो ज़रूर ही आपको शनी के उप्रभाव से जिजाद मिलेगा, और शनी के एक तांत्रि मंत्र भी आता है, ओम प्राम प्रीम प्राम सहा शनिश्च किसी शुब मुरत में लेकर रहें, यदि तांबे का हो तो बट अच्छा है, लोहे का भी इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन तांबे का में ज्यादा लोगों को रिक्नमेंट करता हूं, और यदि ना ले पाएं कहीं से तो आप भोज पत्र पे, अनार की कलंग से, अश्ट गंद क किसी शुब मुरत में इसको बना सकते हैं, और धारण विधिवत उसको शनिवार के दिन का सकते हैं, तो निच्छी दी आपको लाव होगा आपसे, यह छोटे से मैंने अप बिल्कुल उपाय बताएं, यह आप करें, और अपनी जीवन शैली के बारे में जागरुपता विव्ट पर न चलें तो यह दिखते हैं हमीशा हर को आ आने ही वाली है, लेकिन पॉप आने के पत्फ पे अधियम अ अग्रसर रहते हैं, तो हमने अन्दर ही अध्यात्मित से ध्यात्मिक्ता से शक्ति मिलती है, ध्यात्मिक पावर हमारे अंदर आजाती है, उर्जा इस तरीके से परवाव होता हमारे जीवन में, कि वो फिर हमें कहीं डूबने नहीं देती, तो आशा करता हूं आपको वीडियो यह जरूर कसंद आएगा, इसी के साथ ही अमनी माने के रेवावने जाव में दुटतू नहीं हजाने हैं